रात आठ बजे देखिए प्रधानमंत्री Narendra Modi का एक्सक्लूसिव इंटरव्यू। देश के अहम मुद्दों को लेकर सवालों का जवाब देंगे प्रधानमंत्री। विधानसभा के बजट सत्र का आगाज, राज्यपाल कलराज मिश्र ने नवनिर्वाचित सदस्यों को शपथ दिलाई, अभिभाषण में गिनाए सरकार के काम। विधानसभा के बजट सत्र में सरकार के खिलाफ विपक्ष का आक्रामक रुख, रीट की सी बी आई जांच की मांग पर ब्लैक पेपर लेकर पहुंचे सदस्य, आर एल पी का सदन से वॉकआउट। तेईस फरवरी को विधानसभा में पेश होगा राज्य का बजट, बी ए सी की बैठक में हुआ तय। दस, ग्यारह और चौदह पंद्रह फरवरी को राज्यपाल के अभिभाषण पर होगा वाद विवाद, पंद्रह फरवरी को मुख्यमंत्री गहलोत देंगे जवाब। यूपी की सत्ता के लिए कल पहले चरण का रण, कल होगा पहले चरण का मतदान, ग्यारह जिलों की अट्ठावन सीटों पर होगा मतदान। योगी सरकार के नौ मंत्रियों की भी होगी परीक्षा। गोवा के रण में गृह मंत्री अमित शाह घर घर जाकर जुटे प्रचार में, लोगों से मांगे वोट, चौदह फरवरी को होना है मतदान। प्रदेश को कॉन्स्टिट्यूशन क्लब की सौगात, मुख्यमंत्री गहलोत ने रखी क्लब की आधारशिला, पक्ष विपक्ष के कई विधायकों ने की शिरकत। मुख्यमंत्री गहलोत ने आर एच बी कमिश्नर पवन अरोड़ा की तारीफ की, बोले कॉन्स्टिट्यूशन क्लब बनाने का फैसला इतिहास में दर्ज होगा। हिजाब मामले में बेंगलुरु में स्कूल कॉलेजों के दो सौ मीटर के अंदर लोगों के जाम होने पर रोक, और इस दौरान हाईकोर्ट ने केस बड़ी बेंच को भेजा है। प्रदेश में ए सी बी का डबल धमाका, जालोर में सेंट्रल जी एस टी का सुपरिटेंडेंट ट्रैप, एक लाख की रिश्वत के साथ ट्रैप किया गया, तो वहीं जयपुर ग्रेटर का संविदा कर्मी शिकंजे में। Jaipur Airport पर कस्टम विभाग की कार्रवाई, यात्री से बरामद हुआ पांच लाख उन्यासी हजार का सोना, जीप के नीचे कैविटी में छुपाया हुआ था सोना।